बिना बेक किए बहुत इजी वे में बटर स्कॉच केक बनाने वाले, वो भी सिर्फ 20 मिनट्स में। उसके लिए सबसे पहले बटर स्कॉच क्रंच बना लेंगे। वन फोर्थ कप बादाम लें और उसे रोस्ट करें लो फ्लेम पे। जब उसमें क्रैक्स आ जाए तो समझ जाइएगा कि वो अच्छी तरह से रोस्ट हो चुके हो और जब क्रैक्स आ जाते हैं तो वो बहुत अच्छी तरह से क्रंची भी हो जाते हैं। एक कप चीनी लेंगे, उसे भी लो फ्लेम पे मेल्ट करेंगे। अगर हाई फ्लेम पे मेल्ट करेंगे तो उससे कड़वा टेस्ट आएगा, इसलिए ध्यान रखिए कि लो फ्लेम पे ही मेल्ट करना है। जब इसमें कुछ भी दानेदार नहीं बचेगा और अच्छी तरह से ये मेल्ट हो जाए तो गैस का फ्लेम ऑफ कर दीजिएगा। उसके बाद शुगर सिरप को एक बाउल में पोर कर लीजिएगा, उसमें बादाम डाल के उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिएगा। मिक्स करने के बाद प्लेट को पहले से ग्रीस करके रखिएगा और प्लेट में डाल के उसे रेफ्रिजरेट कर दीजिएगा दस मिनट के लिए। दस मिनट के बाद इस तरह से प्लेट को आड़ा टेढ़ा करें, वो ईजिली निकल जाएगा। मैं प्लेट ग्रीस करना भूल गई थी, इसलिए मुझे नाइफ लगाना पड़ा। उसके बाद पॉली बैग में उसे भर लीजिए और उसे अच्छी तरह से क्रम्बल कर लीजिए। बहुत ज़्यादा नहीं चूरना है, थोड़ा दरदरा रखना है, तभी तो ये बटर स्कॉच क्रंच कहलाएगा ना। बटर स्कॉच क्रंच बनाने के टाइम पे जो पैन में सिरप बचा था उसे मैंने मेज़र किया था, एक चौथाई कप था। एक चम्मच butter डालेंगे, एक चौथाई Milk ऐड करेंगे और उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। क्योंकि एक चौथाई कप ही मेल्ट किया हुआ चीनी था, इसलिए एक चौथाई कप ही दूध भी ऐड किया और बिना क्रीम के बना रहे हैं तो अगर दूध फट जाए तो उसे एक बार जार में चला लीजिएगा। सिरप भी रेडी हो गया। एक बाउल में whip cream लेंगे, उसे मैंने आधा घंटे के लिए रेफ्रिजरेट कर लिया था। रेफ्रिजरेट करने से क्या होता है कि आपको डबल बॉइलिंग मेथड यूज़ नहीं करना पड़ता है। नीचे में बर्फ़ रखो, फिर ऊपर में बाउल में क्रीम रखो। अगर आप पहले ही आधा घंटा उसे रेफ्रिजरेट कर लेंगे तो उसे वो मेथड नहीं करना पड़ेगा। और क्रीम भी बहुत जल्दी स्टिफ हो गया था, पाँच मिनट के अंदर में वो बहुत अच्छी तरह से बीट हो चुका था। तो इस तरह क्रीम व्हिप करना भी हुआ बहुत ही आसान और आप भी इस मेथड को ज़रूर यूज़ करके देखिएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टिफ पीक आ चुका है और स्टिफ पीक चेक करने का ये सबसे अच्छा तरीका है कि बाउल को उल्टा करके देखें। आज हम लोग बिना बेक किए हुए केक बना रहे हैं तो उसके लिए यहाँ पे मैंने Bread का यूज़ किया है। Bread में हम लोग कुछ Ingredients ऐड करेंगे जिसकी वजह से उसका टेस्ट इन्हेंस हो जाएगा। तो सबसे पहले एक बोर्ड लेंगे, बोर्ड में थोड़ा क्रीम लगाएंगे, फिर Bread को इस पर प्लेस कर देंगे। एक बाउल में चार चम्मच पानी लेंगे, दो चम्मच चीनी लेंगे, थोड़ा सा Venilla extract लेंगे और उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये Venilla extract एकदम बेस्ट है फ्रेंड्स, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इससे। केक को मॉइस्ट रखने के लिए पानी ऐड करेंगे, चीनी पानी और Venilla extract वाला घोल। उसके बाद क्रीम लगाएंगे, क्रीम लगाने के बाद सिरप डालेंगे, सिरप डालने के बाद क्रंच डालेंगे, बटर स्कॉच क्रंच, फिर थोड़ा सा क्रीम ऐड करेंगे। उसके बाद फिर एक लेयर लगाएंगे Bread का, फिर से Bread वाले लेयर को मॉइस्ट करेंगे। मॉइस्ट करने के बाद वही प्रोसेस रिपीट करेंगे, क्रीम लगाएंगे, फिर बटर स्कॉच सिरप, फिर बटर स्कॉच क्रंच लगाएंगे, फिर क्रीम, फिर लेयर। इस तरह से हम लोग फोर लेयर लगा लेंगे। केक में फोर लेयर इसलिए देंगे ताकि केक को अच्छा हाइट मिल जाए। और इस केक को मैं हार्ट शेप देने वाली हूँ तो वो भी अच्छे से देखिएगा। बिना कोई केक डेकोरेटिंग किट यूज़ किए भी आप केक बना सकते हो। यहाँ पे जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ कि मैं हर जगह पे स्पून का यूज़ किया है, मैंने कोई टूल का यूज़ नहीं किया है। तो अगर आप चाहें तो घर पे अच्छी तरह से केक बना सकते हो स्पून की मदद से।
और अगर आपको केक बेक करने का तरीका देखना है कढ़ाई में तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो, उसमें बहुत सारे केक मैंने बेक किया है, वो भी कढ़ाई में। अब यहाँ पे ध्यान से देखना, जहाँ पे हार्ट शेप देना है वहाँ पे क्रीम ज़्यादा देना है और उसे राउंड शेप घुमाना है बस स्पून को। घुमाते घुमाते आपको खुद ब खुद वहाँ पे सर्कल शेप मिल जाएगा और नीचे से क्रीम सारे साफ़ कर लीजिएगा अच्छी तरह से और इस तरह से चम्मच को घुमा दीजिएगा एक बार, स्पून से एक दो बार घुमाइएगा तो वो राउंड शेप मिल जाएगा। इस तरह से हम लोग को हार्ट शेप मिल गया और केक को बहुत ज़्यादा प्लेन नहीं करना है क्योंकि हम लोग बटर स्कॉच केक बना रहे हैं तो जो हम लोग बटर स्कॉच क्रंच बनाए थे उसको हर तरफ स्प्रेड कर देंगे अच्छी तरह से साइड में भी। और यहाँ पे मेरे पास कुछ चॉकलेट थे तो वो मैंने ऊपर में इसे डेकोरेट करने के लिए रख दिया। इस तरह से हमारा केक तैयार हो चुका है। कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं, अगर हम चाहें तो हम कुछ भी कर सकते हैं, बिना ओवन के, बिना कोई किट के भी केक बना सकते हैं। अगर आप कढ़ाई में बेक करके बनाना चाहते हैं तो बेक करके बनाएं, नहीं तो फिर इस तरह से Bread का यूज़ करके केक बनाएं। अगर आपको मेरा आइडिया अच्छा लगा, मेरे रेसिपीज़ अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you for watching, stay tuned for my next recipe. Bye bye.